गुड मारिंग स्टूडेंट्स वैलकम पर नेक्स डीपिए स्क्लास ना वर नेक्स सेक्शन सी इस क्रियेटिव जोन लाइफ स्किल्स देखिए अब आपको यहाँ पर क्या करना है Make your Identic Card आपको एक Identic Card बनाना है मतलब एक पहचान पत्र बनाना है Stick a paper on a piece of card pot Stick a paper तो आपको यहाँ पर क्या करना है एक cardboard लेना है paper के piece लेना है paper का टुकड़ा लेना है cardboard उसे stick से paste करना है With the help of your elder आपकी जो घर में बड़े elders है उनकी help लेना है cut it into a four squares कैसे करना आपको इसके four squares में काटना है मतलब इसको square में cut करना है fill it और उसे वहाँ पर fill करना है keep it with you whenever you go and जहाँ पर आप जाते हैं उसे वहाँ पर रखना है it can be great help in emergency जो आपकी emergency में help करेगी जैसे आप स्कूल में जाते हैं पढ़ने तो इसे वहाँ पर लगाना है ठीक है तो हमारी first heading है name यहाँ पर आपको आपका नाम लिखना है ठीक है हमारा second point है date of birth यहाँ पर आपको आपकी date of birth लिखना है means आपको birthday किस दिन आता है आपको वह आपकी date of birth लिखना है class आप कौन सी class में study करते है जैसे आप first class में study करते हैं तो यहाँ पर क्या आएगा first fourth point है हमारा father's name यहाँ पर आपको आपके father का नाम मतलब पापा का नाम लिखना है mother's name यहाँ पर आपको इस column में आपके mamma का नाम लिखना है school bus number अब आप school जाते हैं तो आप कौन सी bus number से आपको यहाँ पर bus number का लाम लिखना है home address हम address पतलब घर का पता यहाँ पर आप रहते हैं आपके address लिखना है next हमारा contact number यहाँ पर आपको आपका पापा का यह अपमी का contact number लिखना है आगे आप लोगों को समझ में देखिए अभी चौक और बॉक्स दिख रहा है यहाँ पर आपको क्या करना है पेस्ट यूवर फोटो मतलब यहाँ पर आपको आपकी फोटो पेस्ट करना है मतलब चिपकाना है ठीक है तो आगे आप लोगों को समझ में तो इस्टुडेंट्स